Hello friend, happy new year. कैसे हो आप सब? होप आप लोग सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज की ये वीडियो जो है बहुत ही अलग है और बहुत ही स्पेशल है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं जो फेस पैक आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ये काफ़ी मेहनत करने के बाद, काफ़ी रिसर्च करने के बाद मैंने रेडी किया है।
फ्रेंड, सबसे पहले मैंने खुद के ऊपर इसका एक्सपेरिमेंट किया है और रेगुलरली वन वीक तक मैंने डेली इसको अपने फेस के ऊपर अप्लाई किया है और believe me friend, first day से ही इसका रिजल्ट मिलना शुरू हो जाता है। और अगर आपके फेस के ऊपर जो भी प्रॉब्लम है जिसको आप दूर करना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं, आफ्टर वन वीक आप खुद देखेंगे कि आपके फेस से वो प्रॉब्लम जो है बिल्कुल कम हो गई। हमारे फेस पे, हमारे स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए अलग-अलग हमें फेस पैक लगाने की ज़रूरत ना पड़े। एक ही फेस पैक लगाने से हमारी जो भी स्किन पे प्रॉब्लम है, हमारे फेस के ऊपर जो भी प्रॉब्लम है, उनको ये दूर करने में काफ़ी इफ़ेक्टिव हो। तो यही सब सोच करके ही मैंने इस फेस पैक को रेडी किया है। जैसे wrinkles, fine lines, dark spots, age spot, pigmentation, हमारे सनबर्न, uneven Skintone और हमारे स्किन से जो फेस से जो ग्लो चली जाती है, उन सब में ये इतना ज़्यादा इफेक्टिव है फ्रेंड कि आप सिर्फ मेरे कहने पे आप इस फेस पैक को सिर्फ ओनली वन वीक आप इस फेस पैक को ट्राई करें, उसके बाद आप इसको खुद ही बोलोगे कि नहीं, इससे अच्छा फेस पैक कोई हो ही नहीं सकता है, क्योंकि मैंने इस फेस पैक को सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनाया है जो कि हमें अंदर से ग्लो देता है, हमारे स्किन को अंदर से बूस्ट करता है, हमारे स्किन से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है वो अंदर से ठीक करता है, ना कि वो टेम्पररली ठीक करता है, बल्कि वो धीरे-धीरे बिल्कुल भी उसको जड़ से बिल्कुल ख़त्म कर देता है।
आफ्टर वन वीक आप इस फेस पैक को वीक में सिर्फ दो दिन यूज़ करें। तो फ्रेंड, आइए अब इस फेस पैक को बनाना बताती हूँ और अप्लाई करके दिखाती हूँ।
इस फेस पैक को बनाने के लिए मैंने क्या-क्या नेचुरल इंग्रेडिएंट लिए हैं वो सब मैं आपको दिखाती हूँ। रॉ मिल्क, जिसको कच्चा दूध बोलते हैं, वो यहाँ पे मैंने लिया है। ये सफ़ेद तिल यूज़ किया है। ये मैंने खसखस लिए हैं जिसको पॉपी सीड बोलते हैं। ये मैंने बड़ा बादाम लिया है, उसके पाउडर बना लिए हैं। ये मैंने ऑरेंज पील पाउडर लिया है। ये मैंने अनार पोमेग्रेनेट पील पाउडर लिया है। मसूर दाल पाउडर लिया है। ये उड़द दाल पाउडर लिया है। ये राइस पाउडर लिया है। साथ ही मैंने बड़ा बादाम का पाउडर बना लिया है, अनार के छिलके का पाउडर बना लिया है, शहद लिया है, मुलेठी लिया है, गुलाब पीटल, रोज़ पीटल पाउडर लिया है, अर्जुन के छाल पाउडर लिया है, उड़हल पाउडर लिया है, अश्वगंधा पाउडर लिया है। आइए अब फेस पैक बना करके दिखाती हूँ। एक बाउल में मैं सबसे पहले ले लूँगी हाफ टी स्पून चावल का आटा, जो कि चावल का आटा हमारे डेड स्किन को हटाता है और हमारे स्किन को रिफ्रेश करता है और डेड स्किन हटने से हमारी स्किन जो है वो यंग दिखने लगती है। सेकंड इंग्रेडिएंट जो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ वो लेने वाली हूँ मैं हाफ टी स्पून उड़द दाल पाउडर। ये हमारे स्किन पे ब्लीचिंग का काम करती है, ये हमारी स्किन को कूलिंग इफेक्ट देती है और दाग धब्बे और पिगमेंटेशन को ये दूर करने में बहुत हेल्प करती है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून मसूर दाल पाउडर। मसूर दाल पाउडर में भरपूर मात्रा में प्रोटीन और मिनरल पाया जाता है जो हमारी स्किन को स्मूथ और ग्लोइंग बनाता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ले रही हूँ orange peel powder. Orange peel powder में नेचुरल ब्लीचिंग एजेंट होता है जो हमारी स्किन के कलर को साफ़ करता है और ये हमारी स्किन टैनिंग को दूर करता है और साथ ही स्किन को एक्सफोलिएट करके व्हाइट और ब्राइट बनाता है और एंटी एजिंग का भी काम करता है। अभी मैं ऐड करने वाली हूँ अनार के छिलके का पाउडर। अनार का छिलका जो होता है वो बहुत ही गुणकारी होता है। ये हमारे स्किन के ऊपर सनस्क्रीन प्रोटेक्शन का काम करता है और हमारे स्किन से फाइन लाइन और रिंकल्स को दूर करता है और साथ ही पिंपल्स के प्रॉब्लम को भी दूर करता है। ये मैंने घर में ही छिलकों को सुखा करके इसका पाउडर बना लिया है। आप भी ऐसा कर सकते हैं। तो हाफ़ टी स्पून अनार के छिलके का पाउडर इसमें ऐड कर ले रही हूँ।
नेक्स्ट सेसमी सीड सफ़ेद तिल पाउडर ले रही हूँ। ये हमें इस ग्लोइंग स्किन देता है। ये हमारी स्किन को स्मूथ और सॉफ्ट रखकर स्किन की फ्लेक्सिबिलिटी को बनाए रखता है। ये फेस की स्किन को खास करके नोज़ के आसपास के एरिया को टाइट करने में हेल्प करता है और ओपन पोर्स को बढ़ने से रोकता है। फेस के ऊपर पिंपल्स को कंट्रोल करता है। साथ ही प्री मेच्योर एजिंग के सिम्टम को खत्म करने में हेल्प करता है। हाफ़ टी स्पून तिल पाउडर ले रही हूँ। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैं ऐड करने वाली हूँ पॉपी सीड पाउडर, जिसको हम खसखस के नाम से जानते हैं। खसखस में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होता है, जो स्किन में होने वाले रिंकल्स को कम करता है, जो स्किन को यंग बनाने में हेल्प करता है और साथ ही स्किन को मॉइस्चराइज करने में भी हेल्पफुल होता है। मैंने यहाँ पे पॉपी सीड के पाउडर बना लिए हैं। तो हाफ़ टी स्पून मैं खसखस पाउडर यहाँ पर ऐड कर ले रही हूँ। अभी अब मैं नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो ऐड करने वाली हूँ वो है बड़ा बादाम पाउडर, यानी कि आलमंड सीड पाउडर, जिसको कि मैंने पाउडर बना लिया है। बादाम में vitamin E, high quality protein, fibre, copper, magnesium, healthy fats, antioxidant जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हेल्दी स्किन के लिए बहुत ज़रूरी हैं। बादाम में विटामिन ई होता है। विटामिन ई हमारे स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। बादाम में स्किन की प्रॉब्लम जैसे पिंपल्स, एक्ने मार्क्स के स्पॉट्स को रिमूव करने का गुण होता है और ये एंटी एजिंग एजेंट के रूप में काम करता है। तो हाफ़ टी स्पून में बादाम पाउडर यहाँ पर ऐड कर ले रही हूँ। अभी अब मैं जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड करने वाली हूँ वो लेने वाली हूँ यष्टि मधु, जिसको मुलेठी पाउडर के नाम से जानते हैं। मुलेठी पाउडर में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है। ये स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम्स को दूर करती है, स्किन को फेयर बनाती है, ये फेस के दाग धब्बे, कालेपन और पिगमेंटेशन को दूर करती है। साथ ही डार्क सर्कल्स भी हटाती है और अल्ट्रा वायलेट रेज से खराब हो चुकी स्किन को ठीक करती है और wrinkles, fine line, red spot, itching सब में ये बहुत ही ज़्यादा असरदार। हाफ़ टी स्पून मुलेठी पाउडर ले रही हूँ। अभी मैं अर्जुन छाल चूर्ण लेने वाली हूँ। अर्जुन की छाल जो है हमारी स्किन के लिए किसी अमृत से कम नहीं है। जो हमारी स्किन जो है बिल्कुल ख़राब हो चुकी है और सेल्स जो है डैमेज हो चुके होते हैं, उनको ये रिपेयर करने का काम करता है और हमारी स्किन के रिंकल्स, फाइन लाइन्स, दाग धब्बे, डार्क स्पॉट को दूर करके हमारी स्किन को अंदर से टाइट बना देती है और वो यंग और ब्यूटीफुल हो जाती है। तो अभी मैं हाफ़ टी स्पून अर्जुन छाल पाउडर ऐड कर रही हूँ। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैं यहाँ पर अश्वगंधा पाउडर लेने वाली हूँ। आयुर्वेद में सबसे शक्तिशाली जड़ी बूटियों में से एक अश्वगंधा बहुत ही इफ़ेक्टिव है हमारे लिए। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, आयरन और अमीनो एसिड बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है।
रिंकल्स और फाइन लाइंस के लिए ये परफेक्ट सॉल्यूशन है। अश्वगंधा हेल्दी और ग्लोइंग स्किन के लिए महत्वपूर्ण प्रोटीन के प्रोडक्शन को बढ़ाता है। तो यहाँ पर मैं half teaspoon ashwagandha powder add कर रही हूँ। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड कर रही हूँ हिबिकस पाउडर, जिसको हम गुड़हल के फूल के नाम से जानते हैं। गुड़हल हमारे स्किन के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। इसे बोटॉक्स प्लांट के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसमें नेचुरल बोटॉक्स इफेक्ट होता है। स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए ये गुड़हल बहुत ही इफेक्टिव होता है। इसके अंदर आयरन, विटामिन ई और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती हैं। इसके यूज से acne, pimples, dark circles, dark spot, pigmentation, wrinkles से छुटकारा मिलता है और स्किन के डार्कनेस को दूर करता है और उसे ग्लोइंग और ब्राइट बनाती है। तो यहाँ पर मैं हाफ टी स्पून गुड़हल पाउडर ले रही हूँ,
यानी कि हिबिकस पाउडर ले रही हूँ। अब रोज़ पीटल पाउडर ले रही हूँ, जो कि गुलाब की पंखुड़ियों से पाउडर बनाया जाता है।
तो रोज़ पीटल पाउडर विटामिन से भरपूर होता है। इसके अंदर vitamin C, vitamin B, vitamin K पाए जाते हैं। ये स्किन के डैमेज सेल्स को रिपेयर करके उसे यूथफुल बनाए रखने में हेल्प करता है। रोज़ पीटल में एंटीऑक्सीडेंट बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, जो स्किन में हानिकारक माइक्रोब्स को एक्टिव होने से रोकती है तथा पॉल्यूशन और सन रेज के कारण जो स्किन डैमेज हो जाती है उसकी भरपाई का काम करती है। तो यहाँ पर मैं half teaspoon rose petal powder ले रही हूँ। अभी मैं हनी ऐड करने वाली हूँ, यानी कि शहद। शहद में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीसेप्टिक और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भरपूर मात्रा में होते हैं, जो हमारे स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। हनी हमारे स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करती है और शहद में मौजूद एंजाइम्स इसे स्किन में आसानी से प्रवेश करवाने और अंदर से सॉफ्ट बनाने का काम करती है। वन टीस्पून शहद ऐड कर रही हूँ। लास्ट इंग्रेडिएंट यहाँ पर ऐड कर रही हूँ रॉ मिल्क, कच्चा दूध। कच्चा दूध जो है हमारे स्किन को बहुत ही सुंदर और चमकदार बनाता है। ये स्किन को हाइड्रेट करके स्किन के ड्राइनेस को कम करता है और हमें ड्राई स्किन से बचाता है। इस फेस पैक को बनाने के लिए दूध की क्वांटिटी फिक्स नहीं है, आप चाहे जितनी भी दूध इसमें ऐड कर सकते हो, क्योंकि इस फेस पैक को रेडी करने के लिए हमें इसमें काफ़ी मिल्क ऐड करने पड़ेंगे जब तक कि ये स्मूथ एक अच्छा सा लिक्विड जैसा पेस्ट ना रेडी हो जाए। तो हमें इसके लिए, क्योंकि ये मिल्क जो है ये इसके अंदर जो भी इंग्रेडिएंट है वो मिल्क को ऑब्जर्व कर ले रही है। तो आप जो है इसके अंदर जब तक ये स्मूथ सा पेस्ट रेडी ना हो जाए आप इसमें मिल्क को ऐड कर लीजिए और उसके बाद एक अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना लीजिए और इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए ताकि जितना ज़्यादा ये मिल्क को ऑब्जर्व कर सके। और उसके बाद फिर अगर इसमें मिल्क ऐड करना हो
तो कर लीजिए, क्योंकि एक अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट रेडी होना बहुत ज़रूरी है और इसका पूरा बेनिफिट हमें तभी मिल पाएगा। तो फ्रेंड आइए अब मैं इसको अप, आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ और अभी अब मैं अप्लाई कर ले रही हूँ।
इस फेस पैक को मैंने अपने हैंड के ऊपर बहुत ही अच्छे से अप्लाई कर लिया है और अप्लाई करने के बाद मैं इसको हाफ एन आवर के लिए ड्राई होने के लिए छोड़ देती हूँ। हाफ एन आवर के बाद देख सकते हैं आप कितने अच्छे से ये ड्राई हो चुकी है।
तो ड्राई होने के बाद अपने फेस को बहुत ज़्यादा रगड़ करके नहीं धोना है, बिल्कुल स्लोली सॉफ्ट हाथों से आप अपने फेस को वॉश करें। तो फ्रेंड, वॉश करने के बाद आप देख सकते हैं कि मेरे हैंड के ऊपर कितना अच्छा सा ग्लो आ गया है और मेरी हैंड जो है कितनी सॉफ्ट और स्मूथ हो गई है। बिलीव मी फ्रेंड, इस फेस पैक का जो रिजल्ट है ना वो ऑसम है, माइंड ब्लोइंग है। आप इस फेस पैक को एक बार ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इस फेस पैक से आपको क्या बेनिफिट्स मिले हैं और आपकी स्किन की कौन सी प्रॉब्लम दूर हुई है।
फ्रेंड, इस फेस पैक को बनाने के लिए मैंने थोड़ा ज़्यादा इंग्रेडिएंट ऐड किया है क्योंकि काफ़ी रिसर्च करने के बाद मैंने इस फेस पैक को रेडी किया है। तो फ्रेंड, आप इस फेस पैक को थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में रेडी कर लें और इसको फ्रिज के अंदर रख दें और उसके बाद आप तीन से चार दिन तक आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आज के वीडियो में बस इतना ही। होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Okay friend, have a nice day, bye bye, take care.